अगर आपके पास नई बाइक का बजट नहीं है तो आप Second Hand Bike खरीदने की सोच रहे हैं तो हमारी यह वीडियो आपकी मदद कर सकती है। हम आपको उन पांच बड़ी बातों के बारे में बताएंगे जो Second Hand Bike खरीदते समय आपके बड़े काम आएंगी। इनकी मदद से आप कम बजट में नई बाइक जैसा अनुभव पा सकेंगे। सबसे पहला सवाल आपको खुद से पूछना होगा कि आपको चाहिए क्या, वो कौन से फीचर है जिनकी आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। उस आधार पर एक नया लिस्ट बना लीजिए। इसके लिए आप ऑनलाइन वेबसाइट, मैकेनिक या पास के किसी बाइक सर्विस सेंटर की मदद ले सकते हैं, जहां आपको बाइक के पार्ट और फीचर की अच्छी जानकारी मिल सकती है। अब आप अपनी ज़रूरतों के हिसाब से अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर बाइक की कीमत और फीचर्स को कंपेयर कीजिए। Second Hand Bike को आप तीन प्लेटफॉर्म पर खरीद सकते हैं। इनमें used bike, broker, online platform या सीधे मोटरसाइकिल मालिक से जो आपको बेचने में दिलचस्पी रखता है। ब्रोकर आपको वर्कशॉप से लेकर गाड़ी की टेस्ट राइडिंग तक करा सकता है, हालांकि इसमें आपको ब्रोकर को भी पैसे देने पड़ेंगे। वहीं ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपको इंश्योरेंस से लेकर लोन तक की सुविधा भी मिल सकती है। Second Hand Bike खरीदते समय सबसे ज़रूरी है कि आप इसके मालिक से बात करें। आप उससे पूछें कि वो इस गाड़ी को क्यों बेच रहा है। गाड़ी के मालिक से बात करके आपको आइडिया लग जाएगा कि गाड़ी कितनी चली है या कहाँ कहाँ चली है। Second Hand Bike को ख़रीदने से पहले अच्छी तरह से जांच कर लें। अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो उसे ज़रूर पूछें। गाड़ी के टायर से लेकर बॉडी तक चेक करें। यह भी ध्यान दें कि कहीं बाइक में रस्टिंग तो नहीं आई है। इसके अलावा बाइक में कहीं बेवजह वायरिंग तो नहीं की गई। Second Hand Bike खरीदते समय सबसे ज़रूरी चीज़ है गाड़ी के कागजात। कोई भी पेपर वर्क अधूरा ना छोड़ें। इसके अलावा यह भी पता लगाएं कि गाड़ी या गाड़ी के मालिक पर किसी भी तरह का कोई केस तो नहीं है। ऐसे और वीडियोज़ के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।